Okay then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में ऑन फाइनेंशियल डेरिवेटिव मार्केट। क्या आप बहुत कुछ नया सीखने के लिए तैयार हैं? व्हाट्स अप पब्लिक, क्या बोलते हो? So a new day, a new session and a new chapter. Guys, so derivative start होने वाला है। मैंने आप लोगों को ना पोर्टफोलियो मैनेजमेंट जब मैंने स्टार्ट किया था तो उस टाइम पे मैंने आपको एक सर्वे के बारे में बताया था। तो हमने कराया एक सर्वे जहां पे मैंने फाइंड आउट किया कि क्या पेन पॉइंट्स है स्टूडेंट के। तो ऑब्वियसली कुछ जगहों पे जो पेन पॉइंट मिला वो मैंने नोट किया कि पब्लिक फॉर्मूला को लर्न कर लेता है, रट्टा मार लेता है, कॉन्सेप्चुअल इतना नहीं समझता है, तो वो एक पेन पॉइंट था, ठीक है ना। फिर बाद में इन जनरल इतने सारे फॉर्मूलाज है तो एक जगह पे समराइज नहीं होता है, वो एक पेन पॉइंट था। तो ऐसे पेन पॉइंट समझने की कोशिश की, उसमें मैंने चैप्टर वाइज पेन पॉइंट समझे। चैप्टर वाइज पेन पॉइंट में तीन मेजर चैप्टर आए जो इश्यूज थे, which were derivative, forex and portfolio. उसमें सबसे टॉप पे था हमारा डेरिवेटिव्स। जी हाँ, सो मैं आपको खाली बता रहा हूं कि one of the most challenging topics, but obviously with the way we connect with the world things, 101% कहीं पे कोई भी इशू नहीं आने वाला है। You know the problem with derivatives is कि आधा तो आदमी उसको साइकोलॉजिकली क्विट कर देता है, ये चैप्टर आधा आदमी साइकोलॉजिकली क्विट कर देता है, बट ऐसा कुछ है नहीं, इजीली मैनेज हो जाएगा। मैं आपको अगर बोलूं एक बात तो डेरिवेटिव्स अपना ऑलरेडी स्टार्ट हो गया था आज से 3 4 5 लेक्चर पहले। जी हाँ, आपको डेरिवेटिव्स का एक पार्ट ऑलरेडी आता है and that is forwards. Forward market आप लोग ने किया है क्या? आप लोग को आता है forward market? Yes sir. Early roll forward सब आता है आपको, तो एडवांस फॉरवर्ड मार्केट भी आता है, है कि नहीं? इंपोर्टर है, एक्सपोर्टर है, अगर उसको आगे फ्यूचर को हेज करना है then in that case it can go to a bank and 3 months forward, 6 month forward में एंटर कर सकता है एंड उधर का उधर ही डील को क्लोज कर सकता है, राइट। अर्ली रोल फॉरवर्ड अपन लोग ने समझा हुआ है, कैंसिल करना है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट वो सब समझा हुआ है। So boss we have already started derivatives and अगर आपको फॉरवर्ड मार्केट आता है तो डेरिवेटिव्स का 25% तो आपका हो गया है, क्योंकि चार पार्ट है डेरिवेटिव्स में, ऑप्शंस, फ्यूचर्स, फॉरवर्ड्स, स्वैप्स। उसमें से फॉरवर्ड तो आपका हो गया है, बधाई हो। सो इसके लिए कहीं पे भी ये चैप्टर को साइकोलॉजिकली दिमाग में रख के टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। काफी सारी चीजें मैं विद the flow करवा देता हूं, शायद आपको पता भी ना चले। इसके लिए मैं बोलता हूं फॉरेक्स डेरिवेटिव्स is combined वे में एक ही चीज है, उसको अलग-अलग चैप्टर की तरह मत देखो। स्पेशली मैंने तो आप लोग को ऐसे ही पढ़ाया कि मेरे लिए वो पूरा एक ही है। सो, काफी सारे डेरिवेटिव्स के कॉन्सेप्ट्स मैं फॉरेक्स में कवर करूंगा, फॉरेक्स के कुछ कॉन्सेप्ट जो मुझे लग रहे हैं डेरिवेटिव्स के साथ करेक्ट हो रहे हैं वो यहाँ पे करूंगा, and that's how the whole system will work. But I will ensure आपको पता भी नहीं चलेगा कौन सी चीज कहां पे है।
So that's how the whole system works, ठीक है। सो डेरिवेटिव्स क्या है, मैं क्या एक परमिशन चाहिए मुझे तुम लोग से, अगर सब लोग एक परमिशन दो तो आ, मैं डेरिवेटिव्स को एक अलग तरीके से स्टार्ट करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं मैं डेरिवेटिव्स आपको प्रैक्टिकली थोड़ा बताऊं और फिर बाद में जो तुम लोग का टिपिकल तरीका है पढ़ने का कि एग्जाम में सर क्या आने वाला है वो बता दो सर, बुक में क्या लिखा है वो बता दो सर, तो वो तुम्हारा टिपिकल तरीका है, वो तरीके से तो मैं करवाऊंगा ही, बट मैं आज आपसे परमिशन लेना चाहता हूं कि मुझे थोड़ा प्रैक्टिकली कनेक्ट करवाने दो, फिर मैं ये डेरिवेटिव्स ऑफिशियली स्टार्ट करूंगा। मतलब प्रैक्टिकली कनेक्ट करवाने दो मतलब you know you will not believe, मैंने मेरा ये देखो, ये मेरा इधर अकाउंट है, एंजल ब्रोकिंग का अकाउंट है, हाय संकल्प आप लोगों को दिख रहा होगा। तो मैं चाहता हूं कि अपन प्रैक्टिकली जाए, यहाँ पे अपन देखे कि कैसे ट्रेडिंग हो रहा है। मैं यहाँ पे टाइप करूं कि भाई मेरे को अगर निफ्टी फ्यूचर चाहिए तो निफ्टी का कॉल ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूं, ये क्लिक करेंगे फिर बाद में, अ, you know open होगा मेरा अकाउंट, उसके बाद मैं ट्रेडिंग करूं। तुम लोग अपना मोबाइल में देख सकते हो कि एक्चुअली कैसे शेयर मूवमेंट हो रहा है एंड इसकी वजह से मेरे, अ, डेरिवेटिव्स का जो कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन वो सब लिया है जो भी मैंने, उस पे क्या इंपैक्ट आ रहा है, वो सब चीजें मैं आप लोग को बताना चाहता हूं आज के लेक्चर में। यार प्लीज मुझे परमिशन दे दो, मैं सीरियसली वेट, मतलब मेरे को चाहिए ही है, बट पब्लिक तुम लोग सीए स्टूडेंट हो ना, तुम लोग का दिमाग कैसा है पता है, तुम लोग का दिमाग है नहीं सर जो बुक में है वही पढ़ाओ, जो बुक में है वही पढ़ाओ, इसके लिए मुझे परमिशन लेना पड़ रहा है। अब यही अगर वो एमबीए वाले या सीएफए वाले को पढ़ाओ तो वो तो चाहते ही यही सब है, राइट। बट सीए का स्टूडेंट थोड़ा बुकिश है, उसको बस चाहिए सर मॉड्यूल में एक एक वर्ड जो है वो पढ़ाओ, तो पढ़ाऊंगा ही, मैं भी समझता हूँ ना नहीं है, बट थोड़ा प्रैक्टिकली भी समझो ना चीजों को, तो I think it will be more fun to वैसा नहीं, जैसा राजा का मन नहीं, जैसा प्रजा चाहेगा राजा वैसा करेगा। राजा का काम है कि मॉड्यूल पीएम वो सब तो करवा ही दे, बट प्रैक्टिकल प्रजा डिसाइड करेगी करना है कि नहीं। सो, वैसा है, है ना, मतलब एक अलग तरीके से अपन करेंगे डेरिवेटिव्स मार्केट की शुरुआत, है कि नहीं, तो मजा आएगा। परमिशन ग्रांटेड है वैसे तो मेजोरिटी पब्लिक की, अच्छी बात है, बहुत बहुत धन्यवाद। तो सही है, yes yes same here, same here, safe safe बिल्कुल। सो डेरिवेटिव्स मार्केट समझने जा रहे हैं अपन। मैं अभी भी बोल रहा हूं रियल टर्म्स में डेरिवेटिव शायद आपका कल स्टार्ट होगा, रियल टर्म्स में डेरिवेटिव्स कल स्टार्ट होगा। आज ऐसा सोचो कि आज का लेक्चर आपके लिए एक, एक, एक अलग एक, एक स्टॉक मार्केट सेशन जैसा है कि आप जहां पे स्टॉक मार्केट, अ, में जो चीजें चलती है ना, उसको मैं ध्यान में रख के आज सेशन लेने वाला हूं। मैं भूल जाऊंगा कि आज आप कोई C A, C W A, C S final के स्टूडेंट हो या नहीं हो, मुझे नहीं पता है और मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। मुझे आज एक ऐसा बंदा दिख रहा है जो मार्केट के एक फाइनेंशियल, अ, इंस्ट्रूमेंट मेरे पास सीखने के लिए आया है और मैं उसको प्रैक्टिकली वो इंस्ट्रूमेंट सिखाने वाला हूं। सो प्लीज आज की तारीख में शायद मैं कोई इंस्टीट्यूट का टेक्निकल वर्ड ना यूज करूं या इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल से उठाया हुआ चीज ना यूज करूं, मुझे चाहिए ही नहीं। आज का सेशन मेरे लिए है एक जनरल सेशन। डेरिवेटिव्स का प्रॉब्लम क्या है पता है? पब्लिक फर्स्ट लेक्चर में ही दो तीन घंटा टिपिकल डेरिवेटिव्स का बात कर देता है या सुन लेता है और फिर बाद में उसको लगता है कि अरे यार ये तो बहुत हैवी है, और अगर वो स्टार्ट हैवी लगा then in that case game over हो जाता है उसका उधर ही। So let's not do that way, let us give the derivatives the time that it requires. थोड़ा उसको एक रिवर्स मेथड से समझते हैं, प्रैक्टिकली पहले समझते हैं, फिर अभी अगर मैं आपको आज ही सब सिखा दूं, ऑप्शन राइटर, ऑप्शन कॉलर, ये वो सब, तो बहुत हैवी हो जाएगा और फिर बाद में लगेगा अरे ये क्या होता है। नहीं, वो सब अभी नहीं करना है। कल कराऊंगा मैं, कल से मैं स्टार्ट करवाऊंगा, बट कल से एक अलग ही कनेक्ट पे आप लोग स्टार्ट करोगे, क्योंकि आज शायद आप देखोगे कि क्या होता है ये मार्केट में। So I try to, uh, show you all of these things and I am sure मजा आएगा आप लोगों को। So let's start on that session. वैसे बाय the way अभी फिलहाल तुम लोग को पता होगा कि हर्षद मेहता का कुछ स्कैम हुआ हुआ है पहले, केतन पारेख का स्कैम हुआ हुआ है, कुछ अडानी स्कैम हुआ हुआ है। सो ये सब स्कैम क्या होते हैं, कैसे होते हैं, कुछ आइडिया है तुम लोगों को? कुछ कुछ बताऊं कैसी चीजें होती है? डेरिवेटिव्स मार्केट के बारे में कुछ पता है तुम लोग को? कुछ बताऊं? आज भूल जाना कि तुम एक CA final, CWA final या कोई और किसी के स्टूडेंट हो। तुम आज एक जनरल स्टूडेंट हो जो मेरे साथ एक जनरल सेशन कर रहा है। ट्रस्ट मी, ये जनरल सेशन कल जब मैं कनेक्ट करूंगा ना, धूम मचा लेंगे अपन, बट आज उसको मैं जनरली रखना चाहता हूं। कौन? सो बोलो, कुछ ऐसा सुना है ऑपरेटर ड्रिवन मार्केट है? अरे ये शेयर तो ऑपरेटर ड्रिवन है, ऐसा कुछ वर्ड सुना है मार्केट में होता है? तो आज मैं सेशन को क्रिस्प रखूंगा, बहुत लंबा नहीं होगा, छोटा सा सेशन होगा, शायद एक दो घंटे में खत्म भी हो जाए, बट आज लाइट रखेंगे। डेरिवेटिव्स को मैं एकदम आपके सर पे हावी नहीं होना चाहता हूं। I want it to become your friend and then अपन खेलेंगे उसके साथ, जैसा अपन बाकी सब चैप्टर्स के साथ करते आए हैं, right? <coughs> Yes yes, tell me. So सुना है आप लोग ने ये ऑपरेटर ड्रिवन सेशंस क्या होता है? या करेक्ट, इनसाइडर ट्रेडिंग में स्कैम होता है, दैट्स राइट अंकित पांडे। और कुछ तो क्या होता है ऑपरेटर ड्रिवन शेयर्स? क्या आपने कभी ऑपरेटर ड्रिवन शेयर्स में, अ, इन्वेस्ट किया है? आप लोग ने शायद किया भी हो तो पता भी नहीं चलेगा कि वो ऑपरेटर ड्रिवन था। मेरे साथ हुआ था, एक इस्पैट इंडस्ट्रीज करके था, और एक, अ, और एक कौन सा था, रिद्धि सिद्धि सीमेंट या गुजरात सिद्धि सीमेंट था। तो ये दो तीन ऑपरेटर ड्रिवन मार्केट थे। मैं नया नया था मार्केट में तो मुझे पता भी नहीं था ये सब क्या होता है, and I was screwed up big time.
सो एनीवेज, क्या होता है ये ऑपरेटर ड्रिवन मार्केट? तो कैसे मैनिपुलेटिवली जब किसी शेयर को ऊपर नीचे किया जाता है ना, that basically is your operator driven market. Derivative से बहुत कनेक्टेड नहीं है, बट अभी बात चली है तो मैं आप लोगों को थोड़ा एक बताता हूं कि क्या होता है। सी, अ, अब जैसे हर्षद मेहता ने जो स्कैम किया था उसमें तो बहुत सारे बैंक्स इन्वॉल्व थे और, अ, एक लूप होल था इंडियन सिस्टम में दैट कोई भी आपको सिक्योरिटी खरीदनी है तो it has to go through a broker. और ब्रोकर से फॉर एग्जांपल क्या होता था पता है क्या? अभी छोटा सा बात बताता हूं मैं आपको, ठीक है, बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व थी वो स्कैम में, एक छोटा सा बात बताता हूं। समझो आप बैंक हो, नाइनटीन एटीज के बैंक हो आप, नाइनटीन एटीज के बैंक हो आप, ठीक है। अब अगर नाइनटीन एटीज के आप बैंक हो और आपको आपके बैंक के पास, आपको पता होगा बैंक के पास बहुत सारा फंड्स रहता है सरप्लस में, सरप्लस में बहुत सारा फंड्स रहता है, ठीक है। अब होता क्या है, बैंक है, आप बैंक के सीईओ हो, you are the bank CEO. कोई भी बैंक का सीईओ, ब्रांच मैनेजर हो, बैंक मैनेजर हो, तो उसको अपने पर्टिकुलर ब्रांच का, अपने पर्टिकुलर बैंक का प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा, मानते हो या नहीं मानते हो? कोई भी कहीं का भी हो, वो अगर सीईओ लेवल पे है, मैनेजर लेवल पे है, then in that case उसको प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा, हाँ या ना? तभी आपका और तरक्की होगा, तभी दिखेगा कि हाँ भाई इसने सही काम किया है। बराबर, end of the day business is profits. So वो प्रॉफिट्स चाहिए। समझो अब मैं बैंक का मैनेजर हूं, मेरे पास बैंक में सरप्लस फंड्स आया हुआ है, ठीक है, तो एक ऑप्शन है मेरे पास कि भाई लोन दे दूं लोगों को, और लोन से जो इंटरेस्ट मिलता है वो तो मेरा इनकम है ही और वो तो चल ही रहा है। अब फिलहाल मेरे पास कोई बहुत ज्यादा लोन आउटस्टैंडिंग लोग है नहीं और मेरे पास सरप्लस फंड्स पड़ा है, तो मैं क्या करूं इस सरप्लस फंड्स का? आप मुझे बताओ। Everybody wants to show the profits, correct? Nineteen eighties की बात बता रहा हूं मैं आपको। सो, मैं हूं बैंक का मैनेजर, मेरे पास सरप्लस फंड्स पड़ा है, फिलहाल ये सरप्लस फंड्स मेरे को किसी को इंटरेस्ट पे या किसी चीज पे नहीं देना है, मैं क्या करूंगा इसका? बोलो मैं क्या करूंगा? Can I से मैं मार्केट में इन्वेस्ट करने की कोशिश करूंगा क्योंकि वहां से एक अच्छा रिटर्न मिलता है, वहां से एक अच्छा रिटर्न मिलता है। Absolutely, and this is what banks did. So मैं सीईओ हूं बैंक का, मैंने क्या किया, मैंने वो मेरे पास जो वो सरप्लस फंड्स था ना, मैंने सोचा कि चलो मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं यार, मार्केट से अच्छा खासा पैसा रिटर्न मिल रहा है, तो मेरे को डायरेक्टली इन्वेस्ट करना है, मैं डायरेक्टली इन्वेस्ट नहीं कर सकता हूं, मैं एज अ बैंक मैं डायरेक्टली इन्वेस्ट नहीं कर सकता हूं। तो अब मैं करूं क्या? तो बीच में एक ब्रोकर होता है और वो ब्रोकर के थ्रू इन्वेस्टमेंट होता है, ठीक है। अब छोटे से मैं इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट करूंगा, ठीक है, तो एक करोड़, वो टाइम पे एक करोड़ भी बड़ा अमाउंट था, तो मैंने क्या सोचा कि भाई चलो एक करोड़ रुपया है मेरे पास, सरप्लस में पड़ा है, मैं बैंक का मैनेजर हूं, मैं इसको मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए जाता हूं। अब जैसे ही मैं मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए गया, मैं डायरेक्टली कर नहीं सकता क्योंकि बीच में मुझे कोई ब्रोकर चाहिए। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए आपको ब्रोकर चाहिए। वैसा ही मुझे एक ब्रोकर मिला जिसका नाम था हर्षद मेहता। ठीक है, मैं बैंक का मैनेजर, आप हो हर्षद मेहता। मैंने आपको बोला सुन ना हर्षद मेहता, मेरे पास एक करोड़ सरप्लस है, तू ब्रोकर है, तू मेरे भी आप पे इन्वेस्ट करेगा क्या? हर्षद मेहता ने बोला अरे डेफिनेटली करूंगा ना, क्यों नहीं करूंगा। ठीक है, अब वो टाइम पे सेटलमेंट होता था टी प्लस थ्री डेज में। आज की तारीख में सेबी ने इसको टी प्लस वन पे लेकर आया, which is a great thing. पर पहले होता था टी प्लस थ्री डेज में। टी प्लस थ्री मतलब जब आपने इन्वेस्ट किया उसके तीन दिन बाद आपके अकाउंट में पैसा आएगा। समझ रहे हो? जब आपने इन्वेस्ट किया उसके तीन दिन बाद आपके अकाउंट में पैसा नहीं, आपके अकाउंट में वो शेयर या आपको वो शेयर पर्टिकुलरली मिल जाएगा। हर्षद मेहता ने ये तीन दिन को यूज करना चालू किया। मेरे पास, मैं हर्षद मेहता हूं, समझो मेरे पास पैसा आ गया है, ठीक है, तीन दिन बाद स्क्रिप्ट डिलीवर करना है मेरे को क्लाइंट को, जो भी बैंक है उसको। ये तीन दिन मैं ये पैसे को यूज करूंगा और मार्केट में इन्वेस्ट करूंगा, ठीक है। अब ये एक करोड़ रुपए आ गए। अब नाइनटीन एटीज में एक करोड़ का वैल्यू आपको भी पता है कितना था। मेरे पास ये एक करोड़ वैल्यू आ गया, ये एक करोड़ मैं इन्वेस्ट करना, पंप करना चालू करूंगा एक शेयर में, and that was your ACC. मतलब तीन महीने में अगर कोई शेयर तीन सौ रुपए से नौ हजार तक पहुंच सकता है तो आप समझ सकते हो कि दया कुछ तो गड़बड़ है। तीन सौ रुपए से नौ हजार in a span of three months, just imagine. तो क्या किया हर्षद मेहता ने, ये थ्री प्लस थ्री का जो लूपहोल था ना उसको यूटिलाइज करना चालू किया। उसने बोला कि चल भाई आज तो पैसा आ गया है, सामने वाले को स्क्रिप्ट देना है तीन दिन बाद, चलो आज ये पैसे को मैं यूज करता हूं और इससे मेरे जो शेयर्स में इन्वेस्ट किया है उससे उसका वैल्यू इन्फ्लेट करता हूं। समझ रहे हो तुम लोग? This is how the whole scam started at low level. अब ये एक बैंक हुआ, ऐसे उसने दस बैंक पकड़े, दस बैंक के पैसा लिया, उनको इन्वेस्ट किया, उनको अच्छा खासा रिटर्न लाके दिया over a period of time. So एक बार आदमी को किसी चीज से पैसा मिल जाता है, it is human being is very greedy, तो उसको और चाहिए। वो एक करोड़ का दस करोड़ देने लगे, उसको दस करोड़ का और देने लगे, सच that इतना ह्यूज अमाउंट फिर बाद में ट्रांजैक्शन में आ गया that it was very difficult to trace, and जिसकी वजह से ये स्कैम परपेट्रेट हो गया। ऑब्वियसली इसमें और भी बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व है, जैसा मैंने बोला, I am not getting too much into depth, but ये एक लूपहोल का यूज किया हर्षद मेहता ने, and he started pumping the money in the market, increasing the, मतलब वीडियोकॉन है, एसीसी है, दो तीन शेयर्स उसने पकड़े और उन शेयर्स को टॉप लेवल पे ले गया। अब जो मार्केट में पीछे बैठा है उसको ये सब पता नहीं है, तो उसको लग रहा है यार एसीसी का क्या शेयर क्या बढ़ रहा है, क्या बढ़ रहा है, क्या बढ़ रहा है, मतलब जेन्युइनली कंपनी कुछ अच्छा कर रहा होगा, चल अपन भी एंटर करते हैं। पर आपका एंट्री और उसका एग्जिट वापस से वो मार्केट को तोड़ देगा। आप ये टाइम पे एंटर किए हो और अब मार्केट इधर आ रहा है। उसने जब एंटर किया था तब इधर था मार्केट और वो खुद इसको इधर लेके गया। समझ रहे हो गेम, समझ रहे हो गेम? इसको बोलते हैं ऑपरेटर ड्रिवन मार्केट। तो जैसे, जैसे से फॉर एग्जांपल हर्षद मेहता ने की बात करता हूं मैं, अगर हर्षद मेहता ने एसीसी का शेयर जब तीन सौ रुपया था, खाली मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, तीन सौ रुपए का जब शेयर था तो उसने शेयर खरीदे, सौ शेयर खरीदे उसने एट द रेट थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो डिसेंट अमाउंट, कोई बहुत ज्यादा अमाउंट है नहीं, थर्टी थाउजेंड रुपीज का अमाउंट है एंड ये थर्टी थाउजेंड रुपीज उसने यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिए। अब हुआ क्या, थर्टी थाउजेंड का तो उसने इन्वेस्टमेंट कर दिया, तीन सौ हो गया। अब उसके पास एक बैंक आया, बैंक ने बोला यार हर्षद भाई ब्रोकर हो तुम, हमारा पैसा थोड़ा इन्वेस्ट कर दो ना। हर्षद भाई ने क्या किया, पंप करना चालू किया पैसा इस शेयर में, एसीसी के शेयर में पैसा पंप करना चालू किया। अब वो आर्टिफिशियली क्या करने लगा, खुद शेयर्स खरीदने लगा। अब उसने मार्केट से दो सौ शेयर्स उठाए एट द रेट फोर हंड्रेड पर शेयर। अब जिसने तीन सौ में खरीदे थे उसको सेम अगले दिन पे वो सेम शेयर चार सौ रुपए में खरीदने को रेडी है। अब आप सोचो, आपने कोई शेयर खरीदा है तीन सौ रुपए में, आपसे वो सेम शेयर अगले दिन ही कोई चार सौ रुपए में खरीदने को रेडी है। आप बोलोगे भाई लाइफ सेट हो गया, एक ही दिन में थर्टी थ्री परसेंट रिटर्न। समझ रहे हो क्या तुम लोग क्या हो रहा है? एक ही दिन में थर्टी थ्री परसेंट रिटर्न मिल गया उसको भाई, तीन सौ का चार सौ। तो आपने बेचना चालू किया, हर्षद मेहता के पास पैसा है, बैंक का खुद का पैसा तो है नहीं, बैंक का पैसा है, लगाओ बैंक का पैसा, लगाओ बैंक का पैसा, समझे। फिर उसने कुछ कोऑपरेटिव बैंक्स को अपने अंडर में किया। अब कोऑपरेटिव बैंक्स के ऊपर बहुत ज्यादा वो लोग तो लीगली कुछ ध्यान देते नहीं है, समझ रहे हो। तो कोऑपरेटिव बैंक्स में तो इन्वेस्ट डालना ही नहीं चाहिए पैसा। उसने कुछ कोऑपरेटिव बैंक के मैनेजर्स को अपने अंडर में कर लिया, खरीद लिया, समझ लो वो बैंक को ही खरीद लिया। अब कोऑपरेटिव बैंक के पास जो भी पैसा आने लगा, आओ भाई आओ पैसा आने दो, उसने अगले दिन जाके और तीन सौ शेयर खरीदा पांच सौ रुपए पर शेयर में। जो लोग चार सौ रुपए में नहीं बिके वो लोग अब बोले चल भाई पांच सौ मिल रहा है, तीन सौ का दो दिन में पांच सौ मिल रहा है, खरीद ले खरीद ले, तो मैं बेच दे बेच दे। तो वो लोगों ने बेच दिया। हर्षद मेहता बैठा था इधर खरीदने के लिए, उसने खरीद लिया, डेढ़ लाख रुपया गया, उसको फर्क ही नहीं पड़ता है, बैंक का पैसा है, बैंक का पैसा है। बैंक को उसने बोला तुम टेंशन मत लो, तुम्हारे को छप्पर फाड़ कमा के दूंगा, मुझे खाली तीन महीने का टाइम दो।
तीन महीने तक वो ये करते गया, तीन सौ शेयर खरीदा, अब उसने और शेयर खरीदना चालू किया और दूसरे बैंक को पकड़ा, दूसरे बैंक को बोला चल भाई तेरे पास कितना पैसा है दे, तू टेंशन मत ले बैंक, तेरे को मैं अच्छा खासा कमा के दूँगा, तीन महीना मुझे तेरा पैसा दे दे। तीन महीना वो बैंक ने उसको पैसा दिया, चार सौ शेयर खरीदा उसने, अब उसने खरीदा एट the rate eight hundred पर शेयर। समझ रहे हो? ओ हो हो, जिसने तीन चार सौ में नहीं बेचा, पाँच सौ में नहीं बेचा, अब आठ सौ रुपया हो गया है। अब क्या करोगे? अब और जी ललचाएगा, और लोग बेचना चालू करेंगे, और लोग बेचना चालू करेंगे। तीन लाख बीस हजार का खर्चा हुआ, उसको फर्क नहीं पड़ता है, बैंक का पैसा है, बट वो आर्टिफिशियली प्राइस को बढ़ाते जा रहा है। भाई तीन दिन में आदमी तीन सौ से आठ सौ, चार सौ, चार सौ से पाँच सौ, पाँच सौ से आठ सौ लेके आ गया, बढ़ाते जा रहा है, वो भाव नहीं तोड़ रहा है, वो भाव को बढ़ाते जा रहा है। अब जो बाकी लोग हैं, अब समझो तीन सौ, जिस दिन मैंने तीन सौ का शेयर खरीदा था और मैंने चार सौ का बेचा, मैं तो बहुत खुश हो गया। मैं मार्केट में पब्लिक को जाके बोलूँगा अरे भाई पता है क्या तुझे, एसीसी के शेयर में मैंने इतना कमाया। और भी जो यहाँ पे जिसने तीन सौ शेयर पाँच सौ में बेचा है, वो भी बाहर मार्केट में जाके बोलेंगे भाई तेरे को पता है क्या, मैंने तीन सौ के शेयर पाँच सौ में बेचा है, मैं इतना कमाया, फलाना कमाया, ढिंकना कमाया, ए मैंने आठ सौ रुपए में बेचा। मार्केट में न्यूज फैलते जाएगा लाइक फायर। शेयर मार्केट का न्यूज फैलता है लाइक फायर। अरे फिर बाद में और इसने पाँच सौ शेयर खरीदा, इस बार वो बोला मैं हजार रुपया देगा, खुद सामने से बोला मैं हजार रुपया देगा। And the trading was at a next level. वो टाइम पे सेबी इतना स्ट्रांग नहीं था जो आज है, शायद था भी नहीं इतना। सेबी नाइनटीन नाइंटी टू का जो उसका एक्ट है उसके थ्रू स्ट्रांग हुआ है। सो यहाँ पे गेम बढ़ते गया, बड़ा वाला बड़ा वाला गेम बढ़ते गया। अब यहाँ पे पांच लाख रुपए डंप कर दिए हैं। अब जिसने तीन सौ में बेचा, तीन से तीन सौ में लेके चार सौ में बेचा था, अब वो देख रहा है यार इसका तो रातों रात इन अ स्पैन ऑफ से वन मंथ हजार रुपया हो गया। भाई ये शेयर तो लगड़ी है, लगड़ी मतलब समझते हो, मतलब गोल्ड माइन है। मैंने खुद तीन सौ में लेके चार सौ में अगले दिन बेचा है, आज उसका वैल्यू हजार हो गया है। अब आपके दिमाग में क्या चलेगा? ग्रीड है, इंसान का नेचर है बाय डिफॉल्ट ग्रीड का। यस, उसके दिमाग में ग्रीड चलेगा, उसको लगेगा कि यार और खरीद लेते हैं यार, ये शेयर को और खरीद लेते हैं भाई, तीन सौ का चार सौ दिया है, मेरे को विश्वास है इस कंपनी पे, यार और खरीद लेते हैं यार, अब थोड़ा सा भाव कम होने दो और खरीद लेंगे अपन। इस चीज में अब ये जितने भी लोग हैं, जिसने भी ये, ये यहाँ पे देख रहे हो, ये चार सौ में बेचा, पाँच सौ में बेचा, आठ सौ में बेचा, हजार में बेचा, वो लोग के दिमाग में ग्रीड चालू हो गया कि मेरे को वापस से ये शेयर खरीदना है, थोड़ा बहुत कम होएगा ना मैं खरीदेगा वापस से। क्यों? क्योंकि ये तो रिटर्न पे रिटर्न देते जा रहा है। ऐसे करते करते शेयर को वो लेके गया रुपीज थ्री थाउजेंड पर शेयर तक।
और फिर वन टू थ्री, अब उसको लगा कि भाई टाइम आ गया है इसका, अच्छे लेवल पे आ गया है, टाइम टू एग्जिट, क्योंकि उसको भी एंड ऑफ the day पैसा रिटर्न करना है ना लोगों को, ठीक है। तो जिससे उसने, जिससे उसने शेयर लिया, जिससे उसने यहाँ पे लिया था ना तीन सौ रुपए में, समझो उसने तीन सौ रुपए में तो चलो खुद लिया था उसने, जहाँ पे जब उसने चार सौ पर शेयर जो बैंक से लिया था ना, उस बैंक को बोला था तेरे को पांच सौ पर शेयर दे दूंगा तीन महीने में। समझ रहे हो क्या तुम लोग? समझो तुम्हारा कोई बैंक है, तुम हो बैंक ए, तुम्हारे से उसने कितना लिया रहेगा पता है? दो सौ इंटू चार सौ, अस्सी हजार रुपए तुम्हारे पास से लिया होगा, तुम्हारे पास से अस्सी हजार लिया होगा। क्या बोल के कि भाई मेरे को दो सौ शेयर लेना है at the rate rupees four hundred पर शेयर। तो मतलब कहना है इसे बैंक ए से उसने कितना लिया, अस्सी हजार लिया, एट्टी थाउजेंड लिया। और बैंक ए को बोला कि भाई देख तीन महीने का टाइम दे दे, मैं तेरे को इस चार सौ के जगह पे पांच सौ रुपए पर शेयर दे दूंगा। अब आप बोलो, अगर तीन महीने में आपको चार सौ का कोई पांच सौ करके दे रहा है, which is a twenty five percent return in three months, effectively annualise करोगे ना इसको तो twenty five into four, hundred percent आपको वो ऑलमोस्ट रिटर्न दे रहा है। मतलब चार सौ का आपको पांच सौ रुपए दे रहा है तीन महीने में, तीन महीने में, मतलब एनुअलाइज करोगे तो मल्टीप्लाई बाय फोर तो हंड्रेड परसेंट रिटर्न दे रहा है। कौन सा बैंक ना बोलेगा उसको? बैंक के इंटरेस्ट जो लोन देता है उस पर इंटरेस्ट पे आठ टका मिलता है, यहाँ पे आपको एक साथ पच्चीस टका तीन महीने में मिल रहा है। भाई आपका तो बोलोगे लाइफ सेट है। तो दो सौ इंटू पांच सौ, उसको उस बैंक को उसने बोला एक लाख रुपए दे दूंगा मैं तीन महीने बाद, बराबर है। दूसरा ऐसा ही बैंक था जिसके पास उसने लिया था यहाँ पे तीन सौ इंटू पांच सौ के हिसाब से, तो सपोज वो बैंक बी के पास गया, बैंक बी को बोला भाई तीन सौ शेयर, तीन सौ share at the rate five hundred पर शेयर, तीन सौ share at the rate five hundred पर शेयर, मतलब कहना है से रुपीज वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। इस कंपनी को, इस बैंक को उसने बोला कि भाई तेरे को दो लाख रुपए दे दूंगा। बैंक खुश, बैंक बोला हाँ चलेगा भाई, तीन महीने में डेढ़ लाख का दो लाख मिल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे करते करते सब लोग से पैसा ले लिया। एंड हाइट सुनो, हाइट सुनो, सब लोग को जो वादा किया उतना पैसा दिया भी। क्यों? क्योंकि अब ये शेयर का वैल्यू हो गया तीन हजार। अब हर्षद भाई ने इसको बेचना चालू किया, अब हर्षद भाई ने इसको बेचना चालू किया। अब तीन हजार में उसने फर्स्ट जो उसने खुद के हंड्रेड शेयर्स खरीदे थे ना, वो उसने तीन हजार में बेचना चालू किया। फिर बाद में और दो सौ अब बेचना चालू कर रहा है, तो लोग खरीद रहे हैं, लोग खरीद रहे हैं किस सोच में कि तीन हजार का और बढ़ेगा मार्केट, तो वो तो और हायर भाव पे बेच रहा है। आज की तारीख में उसने तो अपना खुद का शेयर तीन हजार पर शेयर में बेच दिया।
समझ रहे हो? अब लोग और खरीद रहे हैं क्योंकि उनको लग रहा है 3000 का 9000 होएगा, 6000 होएगा। अब उसने ये 200 शेयर बेचना चालू किया एट the rate rupees 3000 पर शेयर में, लोगों ने खरीदना चालू किया, उसने बेचा, लोगों ने खरीदा। क्यों खरीदा लोगों ने? क्योंकि लोगों को क्या लगा कि ये तो अभी और बढ़ रहा है, और बढ़ रहा है, चल भाई खरीदते जाओ। अब ये जो 200 शेयर है उसने तो खुद ने 400 रुपए में खरीदा था, उसको इसका 3200 मिल रहा है, उसको बैंक को तो कितना देना है, बैंक को तो 500 पर शेयर देना है, उसको खुद को कितना मिलेगा, 2700 पर शेयर। तो हमारा हर्षद भाई लेके जाएगा। समझा कैसे वो टाइम पे खड़े खड़े उस आदमी ने लेक्सस खरीद लिया है 50 लाख का प्रीमियम देके, वो भी दुबई से इंपोर्टेड गाड़ी, दुबई से इंपोर्टेड गाड़ी पूरे इंडिया में एक आदमी के पास, वो है Harshad Mehta. Lexus imported from Dubai with a premium of 50 lakh rupees. किसी और ने खरीदा था, बोला सौदा कैंसिल कर, 50 लाख एक्स्ट्रा ले, मुंह बंद रख, तेरा कहां से आ रहा है पैसा। समझ रहे हो क्या गेम खेला है भाई साहब। ये दो भाई, उसको तो बैंक को 200 पर शेयर, उसको तो 80,000 रुपया मिल गया, टेंशन फ्री, उसने तो 1 लाख रुपए उसको देना है। अरे भाई उसके पास तो ये 200 शेयर का 2700 पर शेयर तो उसके पास एडिशनल आया है जो उसने खुद रखा है यहाँ पे, यहाँ पे। फिर बाद में और बाद में जो 300 शेयर है वो उसने बेचा साढ़े तीन हजार में, साढ़े तीन हजार में उसने वो शेयर बेच दिया। समझ रहे हो, उसने 800 रुपए में लिया था, 800 रुपए के हिसाब से लिया था, साढ़े तीन हजार रुपए में बेचा। भाई सामने वाले को 1000 पर शेयर देने को आएगा, बाकी का ढाई हजार किसका? <laughs> समझे क्या everybody? This is how operator driven market functions. कोई एसीसी का कोई कंपनी कोई बहुत बड़ा गेम नहीं खेल रहा था, बहुत अच्छा नहीं कर रहा था। It is his internal manipulations which rigged the prices of those shares and ऐसा हुआ। सेम चीज कुछ टाइम बाद केतन पारेख ने की, जिसको कहते हैं के टेन स्टॉक्स। कभी मार्केट गूगल में पढ़ना तो तुमको समझेगा। चार्टर्ड अकाउंटेंट बाय प्रोफेशन थे केपी केतन पारेख, फिर उनको जेल में डाल दिया गया and all of that, but he also did a similar thing. 10 shock stock उन्होंने पकड़े। Is this process legally? Obviously not legal यार, ऑब्वियसली not legal. अब इसमें ऑब्वियसली कुछ और इलीगल चीजें भी इन्वॉल्व थी, जो मैं अभी आप लोगों को बोलते हैं ना, फाइन प्रिंट नहीं बता रहा हूँ आपको, ओवरऑल आइडिया बता रहा हूँ। उसके लिए अपने को टाइम लेना पड़ेगा, उतना भी टाइम नहीं है, बट आपको एक खाली आइडिया दे रहा हूँ। This is how the things work. This was the whole scam. Ketan Parekh did the same scam in the 2000s. His stocks were called as K10 stocks. Same चीज हुई अडानी के साथ भी। अगर तुम लोग नोट करोगे अडानी के शेयर्स का ग्रोथ, तो it was phenomenal.
It was phenomenal. The growth of K10 stocks, of Adani stocks is woo, woo, woo. तो अब क्या लगेगा, हाँ भाई ये आ गया है दूसरा हर्षद मेहता, तीसरा केतन पारेख आ गया है, समझ रहे हो। And that is where, uh, Hindenburg research firm ने उनके ऊपर ये सेम चीज डाली, Adani port, Adani Greens, Adani energy, Adani enterprises के ऊपर जो इस हिसाब से शेयर्स का प्राइसेस बढ़ा है, it was thought कि बॉस ये भी कहीं ना कहीं रिग्ड है, कंपनी में दम नहीं है, खाली शेयर्स को मैनिपुलेट किया जा रहा है। एंड वो फिर बाद में क्या हुआ पता है क्या, ये स्कैम जब बाहर आया तो कितनी सारी कोऑपरेटिव बैंक्स उठ गई, क्योंकि उनका तो पैसा लगा। अब, अब सुनो, अब सुनो, अब हुआ क्या, अब आप बैंक ए हो, आप बैंक ए हो, आपने हर्षद मेहता को दिए एटी थाउजेंड रुपीज, तीन महीने के अंदर उसने जो प्रॉमिस किया था ना, उसने वो आपको एक लाख रुपए लाके दिए, तीन महीने के अंदर पच्चीस टका रिटर्न लाके दिया। अब आप नेक्स्ट टाइम क्या करोगे हर्षद मेहता के साथ? नो, एज वेज कुछ मैटर नहीं करता है सीए में, एक ही चीज मैटर करता है, वो है दिमाग, बस। कोई भी चीज में एज मैटर नहीं करता है, दिमाग मैटर करता है भाई। हाँ अरविंद, अब मैंने एक आदमी को एटी थाउजेंड दिया, तीन महीने के अंदर वो मुझे उसको एक लाख करके दे रहा है, करेक्ट। अब मेरे दिमाग में क्या लगेगा, मेरे को लगेगा यार ये तो भगवान का आदमी है, तो भाई इसको दो पैसा दो, इसको एटी थाउजेंड का एक लाख किया है उसने, दिया उसको पैसा लोगों ने, और पैसा दिया, और बैंक्स ने पैसा दिया, बैंक के मैनेजर को खुश रखा उसने, बैंक के मैनेजर को बोला सुन ये तो ऑफिशियली मैं एटी थाउजेंड का एक लाख बैंक को दे रहा हूं, बैंक मैनेजर को बोला तेरे को अलग से, तेरे घर पे यार तेरी बीवी रोज गोल्ड का चेन मांगती है, कभी तो गोल्ड का चेन ले जा। <laughs> अलग से गोल्ड का चेन दिया, क्योंकि ऑफिशियली कैश में या चेक में नहीं दे सकते ना, पकड़े गए तो प्रॉब्लम, उतना तो अकल लगाया, तो उसने गोल्ड का हिसाब से पैसा देना चालू किया मैनेजर को, तो मैनेजर को गोल्ड का कॉइन दे दिया, मैनेजर खुश, मैनेजर बोलेगा साला पर्सनली गोल्ड चेन भी मिल गया, बीवी भी खुश, बराबर है, पर्सनली मेरा ओवरऑल, अ, रेप्यूटेशन अच्छा हो गया क्योंकि मेरे टर्म में मैंने मेरी कंपनी को इतना प्रॉफिट कमा के दिया, आहा कंपनी भी खुश, सब खुश है भाई, इस आदमी ने तो मेरा लाइफ सेट कर दिया, इसको और पैसा दो। बट फिर पीछे लोग नहीं देखते कि ये पैसा इतना वो कैसे कमा रहा है, बस ग्रीड आ जाता है। And then that is where the reverse game starts, the end game starts. वैसा ही सिमिलर चीज हुआ था केपी के साथ, केतन पारेख, सिमिलर चीज हुआ था हो, I mean similar thought process था कि अडानी के शेयर्स के साथ भी यही हो रहा है एज the case is. और बहुत सारे ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक्स है, जब आप मार्केट में इन्वेस्ट करना चालू करोगे फुल फ्लेजेड वे में, समझो जैसे महीने का दो तीन लाख रुपया इन्वेस्ट करना चालू करोगे, तब तुम्हारे को है ना टिप्स आना चालू होंगे। तो तुम्हारे को टिप्स आएँगे, अरे सर ये वाला शेयर लो, बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और एक्चुअली आप इन्वेस्ट करोगे, मैंने जैसे इस पैट में किया था, मैंने पैसा इन्वेस्ट किया, एक महीने के अंदर ऑलमोस्ट मेरा थर्टी फाइव रुपीज का शेयर सेवेंटी रुपीज पे आ गया। गुजरात सिद्धि में मैंने किया था ट्वेंटी सिक्स का थर्टी फाइव कुछ हो गया था। मैं बोला यार क्या मार्केट है, मेरे मम्मी पापा तो एफडी में डालते हैं, साल का आठ टका, सौ रुपए का एक सौ आठ रुपया होता है एक साल के एंड पे, यहाँ पे सौ रुपए का मेरा दो सौ रुपया हो रहा है तीन महीने में, छह महीने में। मेरे मम्मी पापा सौ रुपए का दो सौ रुपया करने को उनको आठ साल लग जाएगा, सात साल लग जाएगा। मैं इधर एक साल में सौ का दो सौ करके दिखा रहा हूं, होगा भी। अब आपको क्या लगेगा यार ये तो क्या मार्केट है, स्टॉक मार्केट में डालते हैं यार, क्या टिप आया था मेरे को इस पैट का, मेरे साथ हुआ ऐसा, मैंने डाला, मेरा एक्चुअली पैसा मैंने अच्छा खासा उस पर अपफ्रंट कमाया, और फिर मेरे को और टिप आया, मैंने और इस पैट पे डाला, बूम। ऐसे और दो तीन कंपनीज में फिर मेरा ग्रीड आया, मेरे को लगा चल कोई बात नहीं, इस पैट में पैसा गवाया है, चल कहीं और से मैं रिकवर कर लेता हूँ। रिसर्च किए बिना किसी ने बोला ले डाल बढ़ेगा, ले लिया, डाला, गया, बूम बूम गॉन। उस दिन रियलाइज हुआ कि ऊपर वाले ने दिमाग दिया है, डिग्री दिया है, फिर मैं क्यों ये सब दूसरों के टिप्स के ऊपर इन्वेस्ट कर रहा हूँ यार। तब मैंने ये केतन पारेख का स्कैम, ये सब स्कैम मैंने तभी पढ़ लिया था, तभी मैंने सब समझा, बोला ओ वैफा, and that's how the things work. हम्म, तो ऐसी बात है भैया। एनीवेज चलो, ये मामला बहुत गड़बड़ है। है, फरीन पूछ रही है सर आपने अडानी शेयर्स में इन्वेस्ट किया है? नहीं, तेरे को लगता है मेरे पास्ट के हिसाब से मैं अब अडानी शेयर्स में इन्वेस्ट करूँगा? नहीं। क्यों? इसलिए नहीं कि वो ऑपरेटेड है या कुछ गड़बड़ है उसमें, मैंने पर्सनली रिसर्च नहीं किया था इतना, तो मेरा उतना स्ट्रांग रिसर्च नहीं हुआ था उस कंपनी में कि मैं उसमें इन्वेस्ट करूँ, so I was away from it. और उसके इंटरकनेक्शंस बहुत है, मैंने ना उसके ऊपर रिसर्च करना चालू किया तो इतना मेरे को टाइम नहीं दे पाया मैं कि मैं उसमें बोलते हैं ना फंडामेंटली समझ पाऊं, तो इसके लिए then I was out of it. आ, हाँ देख केलक, ऐसा नहीं है कि younger chartered accountants can not sign an audit report, that's absolutely okay, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, till the time everything is true and fair, कोई प्रॉब्लम नहीं है कहीं पे भी। आपको रिसर्च का टाइम मिलता है, बीच में नहीं था, बट अदरवाइज I ensure कि मेरा रीडिंग एंड रिसर्च टाइम रहे, मतलब टाइम निकालना पड़ता है, वैसी वाली बात है यार फ्रैंकली स्पीकिंग, बट अदरवाइज, अ, इतना डेली वर्क में ही आप एंग्रॉस हो जाते हो कि टाइम नहीं मिल पाता, but then you have to, you have to do that.
सर स्टॉक्स को ऑपरेट करना इलीगल थोड़ी है, है अगर आप खाली उसको इलीगली प्राइस ऊपर नीचे कर रहे हो तो है। Because क्या होता है, ये लोग कैसे इलीगली ऑपरेट करते हैं, ये लोग के पास एक इनसाइडर इन्फो होता है कि overall company is doing good और बैड, और फिर उस पर ये लोग खेलते हैं। That becomes illegal क्योंकि आपके पास इनसाइडर, इनसाइडर इन्फो था और फिर आपने उस पर खेलना चालू किया, वो गलत है, समझे? So anyways this is how the prices are. मैंने बोला ना आज अपना लेक्चर नहीं चालू है एसएफएम का, एएफएम का या किसी का, आज अपना एक नॉलेज सेशन चालू है। तो ऐसा है मार्केट में किया है वो टाइम पे है ना, देखो वो टाइम पे है ना, मंदी वाले भी बहुत खड़े थे। तुम लोग ने ये वर्ड सुना है तेजी मंदी? करेक्ट करेक्ट, तेजी मंदी वर्ड सुना है? तो ये अपना था तेजी वाला। कौन? हर्षद मेहता था तेजी वाला, तेजी था मतलब तेजी पे डाल रहा था पूरा का पूरा पैसा। He is called as the big bull of Indian market. Bull मतलब he was, he wanted the market to go up and up and up. वैसे ही दूसरे थे मंदी वाले, दूसरे होते हैं मंदी वाले। मंदी का मतलब होता है बेयर मार्केट, बेयर मार्केट। तो तुम लोग ने वो जो नाम सुना होगा मनु, मनु, मन, मनु मनेक, अ, स्कैम 1992 सीरीज में, he was a मंदी का पर्सन, मतलब ये शॉर्ट पे खेलते थे ये लोग। एक टाइम था राधा किशन दमानी, नाम सुना है राधा किशन दमानी? डीमार्ट के ओनर है भाई साहब, डीमार्ट के ओनर है Radha Kishan Damani ji, big personality, huge personality. क्या बात है। सर्वेश बोल रहे हैं सर मैंने एक्चुअली देखा है इनसाइडर ट्रेडिंग एएसई शेयर्स के लिए। Okay, so do share your experience, uh, Sarvesh. हाँ, सो वो टाइम पे राधा किशन दमानी का आज भी अगर तुम लोग सुनोगे ना, उनका एक इंटरव्यू है जहाँ पे राधा किशन दमानी बोलता है कि हम लोग देख दो साइड थे, एक साइड था बुल वाले, एक साइड था बेयर वाले, ठीक है। बेयर वालों ने ना मार्केट को शॉर्ट करके रखा था, बुल वाले मार्केट को लॉन्ग करके खड़े थे, ठीक है। एक कमाएगा एक गमाएगा, मतलब एक के पास पैसा मिलने वाला है, एक का पास जाने वाला है। राधा किशन दमानी बोलता है कि अगर हर्षद मेहता ने अपने लॉन्ग पोजीशन को होल्ड किया होता, अनफॉर्चुनेटली इतना ज्यादा प्रेशर आया हर्षद मेहता के ऊपर कि he was not able to hold the long position and he had to sell it and game over. अगर 15 दिन भी, राधा किशन दमानी बोलता है अगर 15 दिन भी उसने ये लॉन्ग पोजीशन को होल्ड किया होता, बुल पोजीशन को होल्ड किया होता ना, तो हमारे हाथ में आज की तारीख में एक कटोरा होता। कौन बोल रहा है? राधा किशन दमानी, जो आज की तारीख में इंडिया का सबसे रिचेस्ट पर्सन में से एक है। वो बोल रहा है कि अगर हर्षद मेहता ने ये बुल होल्ड किया होता, लॉन्ग को होल्ड किया होता, we would have been on the streets asking for begs, begging हो क्या हालत हो गया होता हम लोग का। That's how the market is. उन्होंने इतना हाई लेवल पे शॉर्टिंग किया था।
एंड इन्होंने हाई लेवल पे लॉन्ग किया था, बट उनका स्कैम पकड़ा गया वही टाइम पे। He had to sell everything, market short, मतलब मार्केट गिर गया, जिसने शॉर्ट किया था उसने पैसा कमा लिया। सर क्या लॉन्ग क्या शॉर्ट सब बताऊँगा, don't worry, but I am just giving you an anecdote. That's how the whole market worked. Okay, आ, नहीं नहीं, यहाँ पे इनसाइडर ट्रेडिंग तो टॉप लेवल मैनेजमेंट के थ्रू ही होता है, छोटे लेवल पे नहीं होता है। Anyways, so that's how the whole system work. तो अब मैं आप लोगों को सिखाना चाहता हूँ something called as call and put option, practically, theoretically नहीं। थियोरेटिकली कल पढ़ेंगे अपन क्या होता है call option, put option, logically theoretically कल पढ़ेंगे। आज मैं आपको कॉल और पुट ऑप्शन का ट्रेडिंग कैसे होता है वो बताना चाहता हूँ। यस, कैसे वो राइट टू बाय, क्या दिमाग होता है, राइट टू सेल, कब सेल करना है, क्या लग रहा है आपको मार्केट, वो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ और एक्चुअली ट्रेड करके दिखाना चाहता हूँ। अगर चीजें सही रही तो वो भी अपन लोग करेंगे। यस, मार्केट खुलने वाला है कुछ थोड़ी देर में, तब तक मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या होने वाला है, चीजें क्या होता है, प्रीमियम क्या होता है, स्ट्राइक प्राइस एंड एवरीथिंग, और फिर अपन लोग मार्केट में ट्रेड करने का ट्राई करेंगे if everything is going right. Yes Saumya, तो that's how the system works guys. Insider top level पे होता है, बिल्कुल सही बोल रहा है सर्वेश, हंड्रेड परसेंट पूरा टॉप लेवल का गेम होता है इनसाइडर ट्रेडिंग में, अलॉन्ग विद जिनके पास बल्कि स्टॉक होल्डिंग होते हैं। अब जिसके पास बल्कि स्टॉक होल्डिंग होता है ना, वो इनसाइडर टॉप लेवल मैनेजमेंट से मिला हुआ होता है। और बल्कि स्टॉक होल्डिंग का मतलब होता है दो सौ करोड़ शेयर, तीन सौ करोड़ शेयर। तो अगर मैं किसी कंपनी का तीन सौ करोड़ शेयर खरीदूँगा, दो सौ करोड़ शेयर खरीदूँगा, then in that case सीधी सी बात है ना, उस कंपनी के प्रमोटर और टॉप लेवल मैनेजमेंट तो मेरे साथ टच में होंगे ही, तो मैं भी टॉप लेवल मैनेजमेंट का ही पार्ट हो गया। चल, so that's how it works. Rakesh Jhunjhunwala majorly earned in two three scripts. वो टू थ्री स्क्रिप्ट्स को होल्ड करके रखा, उसमें उन्होंने बुल रन किया and it work phenomenally well for him. Titan obviously सबको पता ही है, सेसा गोवा एक कंपनी है सेसा गोवा, उसमें ही earn huge amount of money. Titan में earn huge amount of money and that's where his fortunes turn. बाकी तो पैसे से फिर पैसा बनाया उन्होंने, बड़ी बात है वो भी। चल एनीवेज, अब समझने की कोशिश करते हैं कि ऑप्शंस ट्रेडिंग क्या होता है। तुम लोग ने सुना है क्या ये ऑप्शंस ट्रेडिंग वर्ड सुना है तुम लोग ने? एटलीस्ट ऑप्शंस में मार्केट में पैसा लगाते हैं, इतना सुना होगा आप, I am sure.
ये देखो इधर तुम लोग को ये मेरा स्क्रीन दिख रहा है प्रॉपरली, थोड़ा छोटा दिखेगा because वो मैंने उसको मोबाइल व्यू में रखा है, ठीक है। हाँ, अब ये देखो इधर निफ्टी दिख रहा है, ऊपर गया हुआ है कल, सेंसेक्स दिख रहा है 165 पॉइंट्स अप, वैसे ही। तो अब समझो मैं यहाँ पे जाता हूं, कोई भी एक ऑप्शंस मैं लेता हूं, मैं निफ्टी का ऑप्शंस लेता हूं, ठीक है, N I F T Y search. इधर दिख रहा है तुम लोग को F U T, F U T का मतलब फ्यूचर्स, ओपीटी दिख रहा है ऑप्शंस, इधर देखो दिख रहा है ऑल लिखा है, ऑल के बाजू में देखो लिखा है कैश, उसके बाजू में लिखा है F N O futures and options, उसके बाजू में दिख रहा है करेंसी कमोडिटी, वो मैंने ये वाले अकाउंट में एक्टिवेट नहीं करा है, अदरवाइज उसका भी दिखता था। So this is how the whole system works. अब, अब मेरे को बताओ इसमें से कोई भी आप अपन ऑप्शन है आज खरीदेंगे, तुम्हारे सामने खरीदूंगा, तुम्हारे सामने बेचूंगा, पैसा मेरा, मुझे सिर्फ देखना है ये वाले मेरे अकाउंट में पैसा है कि नहीं, I don't know, but I will just show you the system how it works, don't worry. चलो अब ये दिख रहा है इधर तुम लोग को ऑप्शन दिख रहा है 16,900 कॉल ऑप्शन, 16,900 पुट ऑप्शन, 16,950 कॉल ऑप्शन, 16,950 पुट ऑप्शन, इसमें से एक अपन खरीदेंगे। तो बट ये सिस्टम चलता कैसे है, ये सब सिस्टम कैसे चलता है वो मैं आपको बताऊंगा। मैं देख रहा हूं एंजल वन के अकाउंट में, क्योंकि मेरे पास उसका अकाउंट है, तुम लोग नहीं देख पाओगे क्योंकि तुम लोग का शायद वो एफ एन ओ का अकाउंट ही नहीं है। एफ एन ओ का अकाउंट होगा तो तुम लोग को दिखेगा, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला था अगर हो तो अच्छा है, नहीं हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम लोग मेरे हिस्से करो, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। आओ आओ चलो अब पहले बताओ तो सही क्या है ये ऑप्शंस का सीन। अब अपन लोग कर रहे हैं options trading. Please bookish knowledge को साइड पे रख के दिमाग कॉमन सेंस मेरे को चाहिए। भूल जाओ तुम लोग कौन कितने साल के हो, तुम लोग में कितना दिमाग है, तुम लोग ने इंटर विंटर क्लियर किया है, वो सब साइड पे रख देना। लॉजिक्स बस वही चाहिए मुझे, समझ रहे हो। चलो आओ चलते हैं स्टार्ट। सो अब यहाँ पे आता है ऑप्शंस ट्रेडिंग। सी क्या है पता है क्या, options is a part of derivatives market. Options is a part of derivatives market. Derivatives market evolve हुआ था बहुत सालों पहले, more than 600 years back. So वो मार्केट बेसिकली क्यों होता था, रिस्क हेज करने के लिए। रिस्क हेज करना मतलब समझते हो, रिस्क हेज करने के लिए मतलब रिस्क को कट करने के लिए। और ये रिस्क को हेज करते करते तीन तरह के लोग यहां पे डेवलप हो गए। एक आ गए समथिंग कॉल्ड एज हेजर्स, जो जेन्युइन लोग होते हैं। एक आ गए आप और मेरे जैसे लोग जिनको कहते हैं स्पेक्यूलेटर्स। क्या होता है मैं एक एक का मतलब बताऊंगा, don't worry. और फिर मार्केट के प्रॉब्लम्स को का फायदा उठाने के लिए आ गए समथिंग कॉल्ड एज आर्बिट्रेजर्स। अब मैं क्या होता है तीनों का मतलब बताता हूं।
समझो आप हो मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी ने एक सऊदी अरेबिया के साथ ऑयल का डील किया। मुकेश अंबानी ने सऊदी अरेबिया को बोला कि मेरे को 100 टन ऑयल चाहिए, 100 बैरल, 100 टन बैरल ऑयल चाहिए, मैं 100 टन बैरल ऑयल इंपोर्ट करना चाहता हूँ सऊदी अरेमको, सऊदी अरेबिया से। तो मुकेश अंबानी ने ये डील क्लोज कर दिया। सऊदी अरेबिया ने 100 टन बैरल ऑयल भेज दिया और बोला कि 3 महीने बाद मुझे 10 बिलियन डॉलर दे देना, 10 बिलियन डॉलर दे देना, डॉलर में बात हो गई, डील क्लोज। अब मेरे को बताओ, मुकेश अंबानी को 3 महीने बाद 10 बिलियन डॉलर देना है, बराबर के नहीं? अब दस, 3 महीने बाद 10 बिलियन डॉलर का भाव क्या होता है किसको पता? तो मुकेश भाई क्या करेंगे, मुकेश भाई आपके पास आएँगे, आप उनको क्या सजेशन दोगे, आप उनको क्या सजेशन दोगे, ये मैं आपको पूछना चाहता हूं। बोलो। मुकेश अंबानी आपके पास आया, मुकेश अंबानी बोल रहा है कि भाई मैंने ना सऊदी अरेबिया से ऑयल मंगा लिया है, 10 टन बिलियन बैरल ऑयल मंगा लिया है, मुझे 3 महीने बाद उसको पेमेंट करना है, हमारा 3 महीने का क्रेडिट टर्म्स है, 3 महीने बाद मेरे को उसको 10 बिलियन डॉलर पे करना है, मैं क्या करूँ, तुम मुझे थोड़ा बताओ ना, मुझे डर लग रहा है, 10 बिलियन डॉलर का क्या भाव होगा 3 महीने बाद, मुझे बहुत डर लग रहा है, धक धक हो रहा है, मैं क्या करूँ, प्लीज उसको बताओ ना क्या करना चाहिए उसको, मैं तुम लोग से जवाब चाहता हूँ। Everybody answer. Very nice, very nice. Can I say आप लोग सब लोग सही जवाब दे रहे हो। सर उनको बोलो ना फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ले लेते हैं। तो आप मुकेश अंबानी को बोलोगे मुकेश भाई मोटा भाई टेंशन मत लो, अपन क्या करेंगे आज के आज ही 3 महीने बाद का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ले लेते हैं। तो मुकेश भाई ने पूछा वो क्या होता है, मतलब 3 महीने बाद आपको 10 बिलियन डॉलर का कितना रुपीस में देना पड़ेगा वो आज का आज अपन फ्रीज कर देंगे। मुकेश मोटा भाई बोले अरे ऐसा भी हो सकता है? अपन ने बोला हाँ हो सकता है बिल्कुल। तो अपन ने उनको क्या बताया, फॉरवर्ड मार्केट बताया, और वो फॉरवर्ड मार्केट के थ्रू अपन ने रेट फ्रीज कर दिया। इन शॉर्ट अब उनको रिस्क का टेंशन ही नहीं है। हो सकता है कल उठ के मा-, डॉलर का भाव बढ़ भी जाए कम भी हो जाए, उनको टेंशन नहीं है। उन्होंने रिस्क को हेज कर दिया है इन his business transaction, बराबर है। तो उन्होंने कैसे किया वो hedge? Through a forward market. Let me tell you, forward market is a part of derivatives market. जी हाँ। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने रिस्क को हेज किया। जब आप बिजनेस में, जब आप आपका बिजनेस है और वो बिजनेस के कोई ट्रांजैक्शन को बचाने के लिए आप डेरिवेटिव्स मार्केट का यूज करते हो, you are a hedger, you are a, बोलो बोलो टेल टेल हेजर। समझे क्या आप लोग एवरीबॉडी?
तो देखो कीर्तिमान ने है ना, कीर्तिमान ने मस्त डेफिनेशन लिखा है। मुझे, मैं इतने साल से पढ़ा रहा हूँ बट मुझे ये डेफिनेशन एक वर्ड नहीं समझा। आप पढ़ के बताओ, जो लाइव देख रहे हो पढ़ के बताओ ये भाई साहब ने क्या लिखा है, एक वर्ड भी समझा क्या? मैं बोलता हूँ नहीं समझेगा, बट जब अपन ये एग्जाम्पल करेंगे ना आपको समझ जाएगा। तो इसके लिए प्लीज ये डेफिनेशन के पीछे मत भागिए। उसने लिखा है hedgers look to cut risk of investment, ओहो, speculators look for earning profits over the time difference, ओहो, सब एकदम सही लिखा है, गलत नहीं लिखा है, बट एग्जाम्पल समझ लेते हैं, फिर बाद में इसने जो लिखा है उसको कनेक्ट करोगे ना समझ जाएगा। <laughs> Arbitration to earn profit due to price difference, सही लिखा है, बट पहले समझो क्या है, फिर ये डेफिनेशन पे जाएँगे ना क्लियर हो जाएगा। आओ आओ आओ, सो समझा क्या हेजर कौन होता है, समझा क्या, समझ रहे हो? तो अंबानी, अडानी, टाटास, आज की तारीख में टाटास, इंफोसिस, आउटसाइड इंडिया इनके कितने सारे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। अब से फॉर एग्जांपल इन, uh, टाटास, टाटा का सीईओ आपके पास आता है मिस्टर एन चंद्रशेखरन, एंड वो आपको बोलते हैं यार मैंने है ना, अ, सर्विस एक्सपोर्ट किया है, तीन महीने बाद उसका पैसा आने वाला है मेरे पास डॉलर में, दस लाख डॉलर आने वाला है मेरे पास। अब दस लाख डॉलर जब आएगा तीन महीने बाद डॉलर का क्या रेट होगा मुझे पता नहीं है, तो मैं क्या करूँ? तो आप उसको फॉरवर्ड सजेशन देते हो। तो आप क्या बोल रहे हो बेसिकली, आप एक उनको डेरिवेटिव मार्केट का सजेशन दे रहे हो। तो डेरिवेटिव मार्केट किसके लिए यूज किया जाने लगा? रिस्क हेज करने के लिए। किसके लिए? रिस्क हेज करने के लिए। कौन सा रिस्क? बिजनेस के रिस्क को हेज करने के लिए। क्या आपको इतना समझ में आया जो मैंने बोला? प्लीज मुझे हर एक लेवल पे बोलते जाना, समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है। क्या आपको समझ में आया हेजर क्या करता है? बोलो यार, बोलो बोलो, टेल टेल एवरीबॉडी कंफर्म। हेजर क्या कर रहा है समझ रहा है क्या? अगर आपको समझा है तो आप मुझे बताओ, अभी लिख के उधर लाइव वालों लिख के बताओ हेजर क्या करता है, कौन होता है हेजर और क्या यूज किया उसने, कौन से मार्केट का यूज किया, उस मार्केट में से उसने कौन सा वाला प्रोडक्ट यूज किया। फिलहाल अपने अडानी अंबानी के इंपोर्टर एक्सपोर्टर एग्जाम्पल में फटाफट लिख के बताओ। गूगल ड्राइव वालों तुम लोग भी अपने बुक में लिखो। सुपर है, क्या आंसर्स आ रहे हैं सब लोग का, एक नंबर।
क्या बात है, सब लोग ने सही जवाब दे रहे हो कि सर यूजुअली जब बिजनेसमैन अपने रिस्क को कम करने के लिए, हेज करने के लिए, रिस्क को मैनेज करने के लिए बेसिकली, ठीक है, एक पर्टिकुलर मार्केट का यूज कर रहा है which is forward market, which is a part of derivatives market, और वो उसको यूज कर रहा है, they are called as hedgers to protect the business risk for currency exchange rate difference. Very good Chandan Gupta. Risk को कम करने के लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया, forward derivatives, forward buy to reduce risk, एकदम सही, सब लोग का आंसर करेक्ट है, टू रिड्यूस रिस्क। समझ में आ गया, ये होता है हेजर्स। ओके सर समझ गए। अब हेजर्स के बाद, हेजर्स को देखते देखते आपको मैं बता दूं, पहले के जमाने में आ, ग्रीक में ये एक बंदे ने स्टार्ट किया था, उसने ऑलिव ऑयल का फॉरवर्ड मार्केट एंटर किया। तो डेरिवेटिव्स कितना पुराना है, 500 से भी ज्यादा साल पुराना है। उसने क्या किया पता है क्या, उसने वेदर को स्टडी किया। ध्यान से सुनो, ये एक्चुअल स्टोरी है डेरिवेटिव्स मार्केट के हिस्ट्री का। उसने क्या किया, उसने पूरे वेदर को, मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट का बंदा था, उसने वेदर को स्टडी किया। उसने देखा कि यार आने वाले 3 महीने में एकदम कंसिस्टेंट रेन्स होने वाले हैं, एंड ये कंसिस्टेंट रेन्स की वजह से जो ऑलिव का मार्केट है ना, ऑलिव है ना, ऑलिव, ऑलिव का बहुत अच्छा ग्रोथ होने वाला है, और ऑलिव के अच्छे ग्रोथ की वजह से मार्केट में ऑलिव का बहुत अच्छा डिमांड रहेगा। ठीक है, अब उसको ये चीज कैसे पता चली, क्योंकि उसने वेदर को स्टडी कर दिया। वेदर को स्टडी करके अभी शायद जब ये, ये जो न्यू सिलेबस और ये सब आता है उसमें there is something going to be called as a weather derivatives, तो वो उसका एक पार्ट है। तो वेदर को स्टडी किया उसने, बंदे ने वेदर को स्टडी करके उसको समझ गया कि ऑलिव का प्रोडक्शन अच्छा होने वाला है। उसने बोला कि जब मार्केट में ऑलिव का बहुत डिमांड आएगा तो ऑब्वियसली अच्छा रेट मिलेगा। तो उसने क्या किया पता है क्या, उसने फार्मर्स के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और बोला कि सुनो, तुम्हारा जितना भी ऑलिव का प्रोडक्शन आएगा आज का आज मैं तुम लोग को हर ऑलिव का 10 रुपया देने को रेडी हूं। फार्मर बोला यार अभी तो हम लोग ने, फार्मर बोला कि अभी तक तो बारिश आया नहीं है, हम लोग ने पूरा उसका जो बोलते हैं ना, अ, खेती और वो सब चालू नहीं किया है, और आज ही हम लोग को ये 10 रुपया देने को रेडी है। अबे पागल है क्या ये, इतना कैसे दे रहा है? बट उसको भरोसा था कि जब अच्छा रेंज आएगा तो ऑटोमेटिकली ऑलिव का ये 10 रुपए का भाव 15 रुपया हो जाएगा और मार्केट में वो 15 रुपए में बेच पाएगा। बट फार्मर को इतना आइडिया नहीं था। फार्मर ने बोला ठीक है चल दिया, तेरे को आने वाले 3 महीने तक जो भी ऑलिव का पैसा, जो भी ऑलिव का फसल होगा वो तेरे को 10 रुपए में हम लोग दे देंगे। हम लोग, वो लोग ने क्या किया, एक फॉरवर्ड एंट्री क्लोज कर लिया। समझ रहे हो, ये एक्चुअली फॉरवर्ड नहीं था, ये एक फ्यूचर्स है। फॉरवर्ड और फ्यूचर्स सेम है, बस यही है कि फॉरवर्ड बैंक के साथ होता है, फ्यूचर्स आपका एक स्टॉक एक्सचेंज बोल लो या डायरेक्टली होता है। तो यहाँ पे वो लोग ने क्या किया, वो जो ऑलिव का जिस जो मैंने वेदर का जिसने स्टडी किया ना, he entered into a futures contract with the olive oil farmer और उसको बोला, ऑलिव ऑयल वाले फार्मर को बोला मैं दस रुपए में लेगा एक, तू देगा क्या? उसने बोला चल डील क्लोज। बीच में बैंक नहीं है तो इसके लिए it is not a forward, it is called as a future transaction. मैंने फ्यूचर का प्राइस प्रेजेंट में फ्रीज कर दिया, कितना? मैं तेरे से ऑलिव दस रुपए में लेगा, दस लाख किलो ऑलिव तेरे से दस रुपए में लेगा, बोल तू देगा क्या? फार्मर ने बोला दिया। फार्मर भी टेंशन खत्म, उसको जो भी है दस रुपया मिल रहा है, यहाँ पे उसको जो खरीद रहा है उसको पता है आगे जाके पंद्रह होने वाला है। तीन महीने तक जैसा उसका वेदर डिपार्टमेंट वाले का फोकस था, जैसा उसका स्टडी था, तीन महीना बहुत कंसिस्टेंट रेंज हुआ। वो कंसिस्टेंट रेंज की वजह से एक्चुअली ऑलिव का बहुत अच्छा खेती हुआ एंड उसने मार्केट में पंद्रह छोड़ो बीस रुपए में बेचना चालू कर दिया। जी हाँ, बट फार्मर्स के साथ कमिटमेंट था, फ्यूचर्स था, उसका फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट था, दस रुपए में लिया, बीस रुपए में बेचा। सोचो, ये ग्रीक के टाइम के जमाने की बात है। जापानीज लोगों ने सेम चीज राइस के टाइम पे की है, उन्होंने राइस का फ्यूचर्स ट्रेडिंग किया है। सो, पुरानी पुरानी बातें, that's how the derivative market evolved. अभी तो बहुत कॉन्ट्रैक्चुअलाइज्ड है और अभी तो बहुत एकदम बोलते हैं ना टेक्निकल है, but that is when it all started. सोचो, फ्यूचर का प्राइस आज ही फिक्स कर दिया, उसको बोलते हैं फ्यूचर्स। सो, वैसा सेम किया उन्होंने, तो उसने ये किया and he earn huge amount of money. And it's a true story, तुम लोग को सब चीज तो आज की तारीख में पता ही होती है। तो उसने क्या किया, ये सब क्या कर रहे हैं, फ्यूचर्स फॉरवर्ड, ये सब बिजनेस ट्रांजैक्शंस जो आप कर रहे हैं वो सब हेजिंग होता है। अब आप और मेरा तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का बिजनेस नहीं है ना भाई, आपका और मेरा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का बिजनेस है क्या? हाँ या ना बोलो, बोलो हाँ या ना। आप बोलोगे नहीं सर अपना तो कोई बिजनेस नहीं है, बट अपन दोनों के पास बहुत अच्छा नॉलेज है। अपन दोनों के पास से फॉर एग्जांपल डॉलर का बहुत अच्छा नॉलेज आ गया है, इतना अपन लोग दोनों एक दूसरे के साथ पढ़ रहे हैं लास्ट दो तीन महीने से कि अपने पास बहुत अच्छा नॉलेज आ गया और अपन लोग है ना पूरा, अ, एनालिसिस और पूरा वर्किंग कर पा रहे हैं कि डॉलर अभी बढ़ने वाला है कम होने वाला है, क्योंकि आप लोग इंटरेस्ट रेट का स्टडी कर रहे हो, इन्फ्लेशन का स्टडी कर रहे हो, वो सब स्टडी के बेसिस पे आपको अभी पता चल रहा है डॉलर ऊपर जाने वाला है नीचे जाने वाला है। अब आपका तो कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस नहीं है तो आप तो हेजर तो हुए नहीं, बट आपको अब मस्ती सूझ रहा है, आपको लग रहा है नहीं यार डॉलर है ना टूटने वाला है, मेरे को डॉलर से कमाना है, बट मैं तो इंपोर्ट एक्सपोर्टर का वो तो हूँ नहीं कि मैं कमाऊं। तो अब जब ऐसा कोई बंदा जिसका उस पर्टिकुलर चीज का बिजनेस नहीं है बट वो मार्केट में एंटर करता है और वो मार्केट में एंटर करता है प्योरली प्रॉफिट कमाने के लिए, प्योरली प्रॉफिट कमाने के लिए without any business connection, those people are called as speculators. Those people are called as speculators. तो आज मैं अगर जाके मेरे पास हजार डॉलर पड़ा है, बराबर है, मुझे लग रहा है डॉलर टूटने वाला है, बट मेरे को फॉरवर्ड में डॉलर का भाव प्रीमियम पे मिल रहा है, तो मैं बैंक में जाके, मेरे पास हजार डॉलर है, मैं बैंक में जाके फॉरवर्ड में उसको सेल कर दूंगा एट अ हायर प्राइस, समझ रहे हो? तो मेरे को तो ज्यादा प्राइस मिल जाएगा तीन महीने बाद और मार्केट टूट जाएगा। अब मेरा कोई बिजनेस नहीं है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, बट मैं तो खाली प्रॉफिट कमाने के लिए ये सब कर रहा हूं, बराबर है ना? फॉरवर्ड मार्केट में एंटर किया मैंने, डेरिवेटिव्स मार्केट में एंटर किया, बट बिजनेस मेरा तो कुछ है ही नहीं, तो मैं खाली प्रॉफिट के लिए ये सब बाइंग एंड सेलिंग और डॉलर और वो सब कर रहा हूं। I will be called as a speculator, I will be called as a speculator. समझे क्या क्या होता है स्पेक्यूलेटर? प्योर प्रॉफिट के लिए बंदा गेम कर रहा है, उसको कहते हैं स्पेक्यूलेटर। करेक्ट। रिटेल इन्वेस्टर्स आप बोल सकते हो, यस काइंड ऑफ वैसा। समझ गुरु क्या होता है स्पेक्यूलेटर? वैसा। तो आज अगर आज मैं ऑप्शंस में ट्रेडिंग करूंगा, मैं एक स्पेक्यूलेटर हूं, मैं एक स्पेक्यूलेटर हूं। बट अगर मुकेश भाई कुछ करेंगे तो वो एक हेजर है। वैसा। अगर मुकेश भाई, मुकेश भाई का क्रूड का बिजनेस है, क्रूड के बिजनेस के लिए उन्होंने फॉरवर्ड एंटर किया तो वो हेजर है। बट अगर मुकेश भाई को भी मस्ती आया और मुकेश भाई ने बोला चल मेरे को भी डॉलर में ऐसे ही खेलना है, मेरा कोई बिजनेस ट्रांजैक्शन नहीं है बट मेरे को खेलना है, तो मुकेश भाई भी हेजर से बन जाएंगे स्पेक्यूलेटर। <laughs> समझ रहे हो? वैसा। एंड फिर लास्ट होता है आपका आर्बिट्रेजर, जो प्योरली मार्केट के डिफरेंस के वजह से, जो मार्केट के डिफरेंसेस है उससे जो फायदा उठाता है उसको कहते हैं आर्बिट्रेजर। अभी क्लियर गाइस, समझ में आया? ये देखो, ये सब चीजें बहुत बेसिक्स है जो यूजुअली पब्लिक इग्नोर करता है क्योंकि चलता है, बट पता तो हेजर कौन है, स्पेक्यूलेटर कौन है, आर्बिट्रेजर कौन है। अब जो कीर्तिमान ने डेफिनेशन दिया था ना उसको पढ़ो, अब जो कीर्तिमान ने डेफिनेशन दिया था पढ़ो, अब समझेगा, अब एक सेकंड में कनेक्ट हो जाए। सो फुकट का उसने डेफिनेशन गलत टाइम पे दे दिया, अब उसको देना चाहिए था तो उसका वैल्यू होता। अब तब उसने दिया ना तो पता चल गया बंदे ने कॉपी पेस्ट किया है कहीं से। अब, अब लिख के देता तो लगता हाँ यार क्या दिमाग लगाया है। Anyways, hedgers look to cut risk of investment, correct. So उसके बिजनेस में जो भी उसने इन्वेस्ट किया है उसका ये करना है, it tries to cut the risk of investment. Speculators, आप और मेरे जैसे लोग, look to earn profits over time difference. And last है आर्बिट्रेजर, जो प्राइस डिफरेंस की वजह से कुछ पैसा कमाने की कोशिश करेगा उसको कहते हैं आर्बिट्रेजर।
समझे क्या? डन, क्लियर है एवरीबॉडी? आर्बिट्रेजर करेंगे, आर्बिट्रेजिंग करेंगे अपन, अ, त्रिपाठी, तब समझ जाएगा। सिंपल है, क्या होता है कई बार बीएसई में किसी शेयर का प्राइस कम होगा और एनएसई में उसका प्राइस ज्यादा होगा, तो बीएसई में खरीद, एनएसई में बेच, आर्बिट्रेज किया तूने। वैसा स्पेक्यूलेशन में क्या होता है, तू होल्ड करता है और वेट करता है मार्केट के मूवमेंट का और फिर बेचता है। आर्बिट्रेजिंग में ऑन द स्पॉट खरीद के बेचा, उसको बोलते हैं आर्बिट्रेजिंग। हाँ, इंश्योरेंस भी एक हेजिंग ही है ना, आप अपने लाइफ को इंश्योर कर रहे हो, एक हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट ही है, आप रिस्क को मैनेज कर रहे हो बेसिकली। वैसा समझ में आया? चलो अब मैं थोड़ा प्रैक्टिकल इसके ऊपर जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। अब आज अपन बनने वाले हैं स्पेक्यूलेटर। आज और आप और मैं बनने वाले हैं speculator. Thin line of difference नहीं, क्लियर डिफरेंस है स्पेक्यूलेटर और arbitrager. Arbitrager on the spot, on the spot का मतलब समझता है ऑन द स्पॉट, एक सेकंड भी नहीं रुकेगा वो, अपने डील को क्लोज कर देगा। स्पेक्यूलेटर देखेगा, रुकेगा, एग्जीक्यूट करेगा, वैसा। हाँ, अब उसको तेरे को थिन लाइन ऑफ डिफरेंस का टाइम देना है तो कैन दे, दे सकता है तू, but, but it's like a different, different thing. Arbitrager रुका ही उसी के लिए होता है, डिफरेंस के लिए। स्पेक्यूलेटर को तो पता होता है या अब यहां से मार्केट नीचे जाएगा तब मैं बेचूंगा, मार्केट ऊपर जाएगा तब मैं खरीदूंगा, all, all of that. Give me a moment, कोई तो याद कर रहा है, एक मिनट। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं अपन कुछ प्रैक्टिकल एस्पेक्ट समझने की कोशिश। हर्षद मेहता जैसे लोगों को क्या कहते हैं? ये they are called as speculator. वो थोड़ी ना ऑन द स्पॉट खरीद रखे, ऑन द स्पॉट बेच रहा है। वो, वो तो खुद ही भाव बढ़ा रहा है फिर आराम से बेच रहा है, वो तो खुद ही भाव गिरा रहा है आराम से खरीद रहा है, तो, तो हार्डकोर स्पेक्यूलेटर है। चलो डन। चलो अब स्टार्ट करेंगे अपन लोग real options trading. Are you ready guys? Let's do it. चलो सो लेट्स बी रेडी। थोड़ा आज प्रॉफिट लॉस बेयर करने के लिए रेडी हो जाता है। भूल जाना तुम लोग कोई स्टूडेंट हो, आज सीख रहे हो, ट्रेडिंग सीख रहे हो। आओ इधर तक ये पहले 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 कंफर्म करो, इधर तक सब समझ में आया? आई मीन इधर तक थोड़ा हुआ सेट हो रहा है, चीजें क्या होती है, कैसे फंक्शन करता है मार्केट, क्या होता है डेरिवेटिव मार्केट, उसका फॉरवर्ड मार्केट तुम लोग सीख चुके हो। फ्यूचर मार्केट सेम है डेरिवेटिव जैसे ही, फॉरवर्ड मार्केट जैसे ही है फ्यूचर मार्केट। फॉरवर्ड खाली बैंक के साथ होता है, फ्यूचर, उम, एक्सचेंज के साथ होता है, बस।
That's great, that's great. फिर hedger, speculator, arbitragers. Mukesh Ambani is a hedger जब वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए कुछ फॉरवर्ड एंटर कर रहा है। संकल्प इज अ स्पेक्यूलेटर जब वो फॉरवर्ड एंटर कर रहा है खाली करेंसी के गेन्स को का बेनिफिट उठाने के लिए। ऑन द स्पॉट खरीद का ऑन द स्पॉट बेच रहा है, आर्बिट्रेजर। Done done done. वो मेरा एग्जाम्पल याद नहीं है क्या, नींबू वाला, नींबू वाला? तो वो नींबू वाले लड़के ने क्या किया था, ऑन द स्पॉट नींबू लिया, ऑन द स्पॉट नींबू बेचा। वो क्या कर रहा था, आर्बिट्रेजिंग। सेम मार्केट में आया, नींबू बेचा ऑन द स्पॉट, समझ रहे वैसा वो आर्बिट्रेजर था। चलो डन। इसी के साथ सब लोग ने थम्स अप दे दिया है, बोल दिया है कि सर पूरी तरह से समझ गए हैं हम लोग, इधर तक आपने जो समझाया। अब सर ऑप्शंस ट्रेडिंग की घड़ी आ गई है जिसका हमें था इंतजार। लेट्स डू इट। ओके, इधर तक सही है।